एविएशन सेक्टर फिर से फोकस में, कभी अच्छी खबरों की वजह से, कभी बुरी खबरों की वजह से। पिछले दो साल में ज़्यादातर बुरी खबरों की वजह से रहा है फोकस में। एक बार फिर से कुछ ना कुछ खबरें आती हुई दिख रही है। आशीष चतुर्वेदी हमारे साथ है तैयार बताने के लिए। आशीष, कुछ अच्छा तो होगा नहीं आपके पास?
नहीं सर, चुनौतियाँ इनकी खत्म ही नहीं हो रही हैं। थोड़ा सा भी बीच में रिवाइवल आया था दिसंबर के टाइम पे, हमने देखा था कि <laughs> लेकिन अब फिर अगर आप देखें सर, पिछले दो हफ्तों में जो है ना यात्री संख्या में भारी गिरावट है।
ये कब खुले आसमान में उड़ेंगे? हम्म।
इनफैक्ट अगर आप देखें तो 26 दिसंबर को जो है 3.85 लाख लोगों ने जो है यात्रा की थी। अब 8 जनवरी का जो डेटा है इसमें 2.41 लाख ही है, यानी काफी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। और इनफैक्ट ट्रेंड और जो कंपनीज की तरफ से कमेंट्री आ रही है ये सजेस्ट कर रही है कि आगे भी देखें तो चुनौतियां यहाँ से बढ़ती हुई नजर आएंगी। दरअसल क्या हो रहा है कि काफी सारे लोग जो है अपनी जो टिकट्स है उन्हें कैंसिल करा रहे हैं और इसके चलते देखिए इंडिगो ने क्या किया कि सबसे पहले तो अपनी जो कुल क्षमता है उसमें रिडक्शन लेके आए, 20% फ्लाइट जो है वो कम कर दिए हैं और यात्रियों से ये भी कह रहे हैं कि अगर आप अपनी टिकट कैंसिल करा रहे हैं तो कैंसिल ना कराइए, रीस्केड्यूल करवा लीजिए और उसके पीछे जो चार्जेस लगते हैं उसे वेव ऑफ कर रहे हैं ताकि एटलीस्ट जो है बिजनेस वहां पर बरकरार देखने को मिले। लेकिन जो ट्रेंड है वो फिलहाल लगातार गिरावट का देखने को मिल रहा है और इनफैक्ट अगर आप जो पैसेंजर लोड फैक्टर के हिसाब से यानी जो इनका क्षमता यूटिलाइजेशन, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन होता है, इसमें भी देखें तो ये करीब करीब नब्बे नब्बे परसेंट से घटकर तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ परसेंट आ चुकी हैं। मैं दिग्गज एयरलाइंस की बात कर रहा हूं, इसमें अनलिस्टेड नाम जैसे गो एयर और एयर इंडिया भी शामिल है, लेकिन स्पाइस जेट और इंडिगो में भी अगर आप देखें तो लगातार यही ट्रेंड है कि ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच जो यात्री हैं वो अपनी टिकट्स रीस्केड्यूल करवा रहे, कैंसिल करा रहे हैं, तो सीधा सीधा बिजनेस लॉस जो है एविएशन कंपनीज को हो रहा है।
बिल्कुल, एविएशन कंपनीज को सीधा सीधा इसका इंपैक्ट आते हुए दिख रहा है। इंडिगो ने तो कहा है 20 परसेंट उड़ानें रद्द भी करेंगी, बट चार्ट्स पर उतना इंपैक्ट इस खबर का आते हुए नहीं दिखा है, क्योंकि एक शॉर्ट टर्म इंपैक्ट की तरह इसे माना जा रहा है। ज्यादातर स्टेट्स फुल लॉकडाउन नहीं कर रही हैं, सिर्फ थोड़ी थोड़ी रेस्ट्रिक्शंस बढ़ाई जा रही हैं। एक बार जरा इंडिगो के चार्ट्स पर सचिन जी की राय भी ले ली जाए। सचिन जी, 2000 के ऊपर होल्ड कर रहा है, इनफैक्ट डेढ़ परसेंट ऊपर ही है इंडिगो। चार्ट्स क्या कहती हैं सर?
दीपांशु, पिछले हफ्ते हमने यहाँ पर एक शॉर्ट कॉल डिप्लॉय की थी एंड टारगेट था लगभग अराउंड 935 के आसपास का। लगभग 1940 के आसपास के स्विंग्स बना के एक रिवर्सल हुआ है, तो मुझे लग रहा है काफी हेल्दी संकेत है वापस, क्योंकि 2000 का लेवल यहाँ पर अगर सस्टेन हो जाता है एंड अगर क्लोजिंग 2040 2060 के ऊपर हो जाती है तो काफी बड़ी अपमूव यहाँ पर वापस ट्रिगर होनी चाहिए। ऑन द कॉन्ट्ररी जो स्विंग बनाया है अभी लगभग अराउंड 1940 के आसपास का, आई थिंक वो एक क्रिटिकल सपोर्ट बन सकता है एंड अगर वो पर्टिकुलर सपोर्ट टूट जाता है तो थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती है। बट फिलहाल मुझे लग रहा है एक जो कंसोलिडेशन है पिछले चार हफ्तों का, मुझे लग रहा है वो कंसोलिडेशन काफी हेल्दी हो रहा है एंड जैसे ही स्टॉक 2060 के ऊपर एक क्लोजिंग एस्टेब्लिश कर देता है तो मुझे लग रहा है 2100 के ऊपर के कोट इमीडिएटली आने चाहिए एंड लगभग जो मेन हर्डल है वो लगभग अराउंड 2300 के आसपास का ही है, तो मुझे लग रहा है काफी बड़ी अपमूव यहाँ पर अनलॉक हो सकती है अगर 2060 के ऊपर कंसिस्टेंटली क्लोजिंग एस्टेब्लिश होती है ऑन अ कंसेक्यूटिव बेसिस।
ओके, तो ये है आपके लिए इंटरग्लोब एविएशन जहां पर आपको रखनी है नजर। हालांकि स्टॉक होल्ड आउट कर रहा है।